Hello everyone, आज हम बात कर रहे हैं how to regulate plagiarism in movies की। तो सबसे पहले प्लेजरिज्म होता क्या है? प्लेजरिज्म एक्चुअली किसी का वर्क स्टील करना होता है और बिना किसी अथॉरिटी के उसको अपना वर्क रिप्रेजेंट करना होता है, जो कि एक लीगल रॉन्ग है। हम किसी और के वर्क को अपना वर्क नहीं रिप्रेजेंट करके शोकेस कर सकते। यहाँ पर अगर हम बात करें प्लेजरिज्म इन मूवीज़ की, तो एक बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल एग्जाम्पल है। डिज्नी की एक मूवी आई थी the lion king, जो रिलीज़ हुई थी नाइनटीन नाइंटी फोर में, और वो कंट्रोवर्सी में आई क्योंकि वो सिमिलर लाइंस पर थी एक जापानीज एनिमेटेड मूवी के जिसका नाम था the white lion, और जो कि रिलीज़ हुई थी उससे पहले नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। और दोनों ही मूवीज़ को बहुत ही कॉमन लाइन पे देखा गया, चाहे वो मेन कैरेक्टर की बात हो, चाहे वो प्लॉट की बात हो या साइड कैरेक्टर की बात हो। तो एब्सोल्यूट प्लेजरिज्म तो कम्प्लीटली रॉन्ग है, किसी के आइडियाज़, किसी की वर्क को स्टील करना एक रॉन्ग है। अब हम बात करें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के व्यू की, तो यहाँ पर हुआ था R G Anand versus Deluxe Films and other का केस। ये हुआ था नाइनटीन सेवेंटी एट में, और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर डिसाइड किया था ले ऑब्जर्वर टेस्ट को। ले ऑब्जर्वर टेस्ट कहता है कि जो व्यूअर्स है या ऑडियंस है या जो किसी भी चीज़ों को देखने वाले लोग हैं, अगर उनके ओपिनियन में उनको लगता है कि दो वर्क कंप्लीटली सिमिलर हैं, दो वर्क एक दूसरे की कॉपी हैं, तो यहाँ पर हम प्लेजरिज्म को होते हुए मानेंगे। उसके बाद अब हम देखें रेमेडीज़ क्या क्या अवेलेबल हैं। तो जो अग्रीव्ड पर्सन है जिसका वर्क कॉपी किया गया है, अग्रीव्ड पर्सन एक सिविल केस इंस्टीट्यूट कर सकता है कोर्ट में। कोर्ट यहाँ पर उसको पेमेंट ऑफ डैमेजेस दिला सकती है, कोर्ट उसको ड्यू क्रेडिट दिला सकती है। प्लेजरिज्म अगर ऐसे नेचर का है कि वो कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट कर रहा है, और यहाँ पर आएगा copyright act nineteen fifty seven. Copyright act का एक सेक्शन है, सेक्शन सत्तावन, जो ये अथॉरिटी देता है कि कोई भी लिटरेरी वर्क या कोई भी ऑडियो विजुअल वर्क जो है वहाँ पे क्लेम आता है मोरल राइट्स का। यहाँ पे दो तरीके के राइट पर्सन क्लेम कर सकता है अगर उसका इस तरीके का वर्ड प्लेजरिज्म हुआ है जो कि कॉपीराइट एक्ट के अंडर आता है। तो पहला है राइट टू क्लेम ऑथरशिप और दूसरा है राइट टू इंटीग्रिटी। उसके बाद हम देखेंगे कि क्यों एक certain level of plagiarism allowed है। तो सर्टेन लेवल ऑफ प्लेजरिज्म इसलिए अलाउड है क्योंकि it's very natural कि हम सिंगल आइडिया के अलग अलग पर्सपेक्टिव देख सकते हैं, हम सिंगल आइडिया को अलग अलग तरीके से मॉडिफाई करके लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
एग्जैक्टली कॉपी होना, hundred percent same to same copy paste होना रॉन्ग है, लेकिन एक आइडिया को अगर मोल्ड करके अलग अलग तरीके से रिप्रेजेंट किया जा रहा है और वो कुछ कुछ सेम है, तो एक सिमिलर एक्सटेंट तक एक स्मॉल अमाउंट पे प्लेजरिज्म इसलिए अलाउड होता है। कंक्लूड कर करते हुए हम ये कह सकते हैं कि प्लेजरिज्म जो है मूवीज़ में बहुत हद तक अनचेक्ड होता है and it is very necessary कि हम इसके सर्टेन सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स को रेगुलेट करें और इससे रिलेटेड लॉज का एग्जीक्यूशन बहुत ही अच्छे लेवल पर जाके करें। I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। Thank you.